इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत कॉलेस्ट्रॉल एक वसायुक पदार्थ है जो आपकी रक्त वहिकाओं में बनता है और संकुचन का कारण बनता है जिससे दिल का दौरा या स्ट्रोक हो सकता है। वाले अधिकांच लोग बीमार महसूस नहीं करते हैं लेकिन आपकी दवा को रोकने से आपके कॉलेस्ट्रॉल का स्टर बढ़ सकता है जिससे हिरदे रोग और स्ट्रोक का खत्रा बढ़ जाता है। की कोशिश करें जिनमें वसा अधिक हो। इस दवा के आम साइड इफेक्ट्स में कबज, पेट फूलना, अपच और पेट दर्ध शामिल हैं। ये आम तोर पर हलके होते हैं और थोड़े समय के बाद गायब हो जाते हैं। अपने चिकित सक से परामर्ष करें यदि वे बने रहते हैं या यदि आपको अपनी आँखों का कोई पीलापन दिखाई देता है या बार-बार या असपश्टी कृत मानस्पेशियों में दर्ध होता है। इस दवा का उप्योग कुछ स्थितियों जैसे लीव की बीमारी में नहीं किया जाना चाहिए। साथ ही गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं को यह दवा नहीं लेनी चाहिए क्योंकि यह विकास शील बच्चे को नुकसान पहुंचा सकती है। मधुमेक के रोगियों को यह दवा लेते समय अपने रक्ट शरकरा के स्तर की निगरानी करनी चाहिए। क्योंकि इससे रक्ट शरकरा के स्तर में वृद्धी हो सकती है। आपका डॉक्टर उपचार शुरू करने से पहले आपके लीव की कारे प्रनाली की जाँच कर सकता है और उसके बाद नियमित रूप से इसकी निगरानी कर सकता है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।